फिल्म कलाकारों का IQ कम बताने पर बुरी तरह से भड़के फरहान अक्तर अभिनेता फिल्ममेकर फरहान अक्तर जो अपनी स्पष्टवादित्ता के लिए जाने जाते हैं की एक राजनीतिग्य को शालीनता भरे लहजे में चितावनी देकर एक बार सुर्खियों में आ गए हैं बीजेपी के राष्ट्री प्रवक्ता जीवी एलनर सिमहाराव के बायान स्टार्स का IQ लेवल बहुत ही कम होता है पर फरहान अख्तर बुरी तरह से भड़क गए हैं दरसल तमिल सुपरस्टार विज़ की एक्शन ड्रामा फिल्म अरसल इन दिनों विवादों में गीरी हुई है जहां एक तरफ फिल्म कमाई के मामलों में एक के बाद एक रिकॉर्ड तोड़ रही है तो वहीं फिल्म को काफी सारे विरोधों का सामना भी करना पड़ रहा है इस फिल्म को लेकर भारतिये जनता पार्टी ने विरोध दर्च कराया है पार्टी का आरोप है कि फिल्म में नोट बंदी और जिये सटी को नकरात्म धंग से दिखाया गया है भारतिय जनता पार्टी का आरोप है कि फिल्म में जिये सटी और नोट बंदी के बारे में घलत जानकारी दी गई है 20 अक्टूबर को बीजेपी ने इस पर आपती जताई और केंद्रिये बोर्ड और फिल्म सर्टिफिकेशन CBAPC द्वारा मंजूरी के बावजूद केंद्रिये कराधान के सीन हटाने की मांग की बीजेपी की तरफ से फिल्म से इस तरह के सीन हटाने की मांग भी की जा रही है इस मामले में कई समाचार चानलों पर खूब बहस भी हुई ऐसे ही एक डिबेट शो में BJP KGVL नरसिम हाराव ने फिल्म कलाकारों को लेकर ऐसा कुछ कह दिया जो कलाकारों को बिल्कुल पसंद नहीं आया BJP KGVL नरसिम हाराव ने कह दिया कि फिल्म वालों का बहुद हिक्स तरकम होता है BJP नेता के नाशनल टीवी पर दिये इस बयान पर फरहान अख्तर ने कड़ी आपती जताई है फरहान अख्तर ने बेहत कड़े शब्दों का इस्तिमाल करते हुए नरसिम हाराव को लिखा है कि आपकी हिम्मत कैसे हुई इसी के साथ फरहान ने नरसिम हाराव के साथ राजनीती में कडमताल कर रहे फिल्म कलाकारों पर निशाना साथते हुए कहा है कि आप सब को शमानी चाहिए देखिए ये आप लोगों के बारे में क्या कह रहे हैं फिल्मों की बात करें तो फरहान अखतर पिछली बार लखनाउ सेंट्रल फिल्म में नजर आये थे